प्रदेश की राज़ानी रायपूर इस्तित शहीद संजय यादव शास की उच्चतर मादेमिक शाला में शहीद संजय यादव की पतिमा का अनावरन डिप्टी सेम और ग्रिही मंत्री विजय शर्माने किया इसके साथ ही यहाँ पर रायपूर रेंज के आईजी अमरेश मिश संतो सिंग के अलावा इसकुल के सिक्षक और बड़ी संख्या में शात्र शात्राएं मौजुद रहे बता दे कि संजय यादव राजनात गाउं के मदनवाड़ा में 2009 में हुए नकसली हमले में स्पी 24 के साथ शहीद हुए थे बता दे कि शहीद संजय यादव और स्पी 24 के गनमें थे डिप्टिस ये मिजश शर्मा ने अपने संबोधन में कहा कि सरकारी संपत्ती बहुत मुश्किल से बनती है एक एक चीज़ बनाने के लिए 80 चोटी का जोर लगाना पड़ता है पूरा जीवन खब जाता है सरकारी संपत्ती को नुकसान पहुंचाना गलत बात है आज के समय में सारा नोजमान साथी जदका तुमन गयारवी बारवी में पड़त पड़त हो अभी सब से मैं निमेदन करता हूं एक बात के एबात के अपील तुम हर सोसल मीडिया में होना चाही एबात के अपील तुम हर घर परिवार में होना चाही एबात के अपील तुम जेन मेरे बैट थो, बात कर थो होना चाहिए, बहुत मुश्किल से एक-एक चीज बन थे, सुभास भीया बता रही से, कि इस्कूल ला बनाये बर यह चोटी एक हो गये, 20 साल के जीवन खप गये, तब जा करके अतकापड़ इस्कूल आज बन करके तयार हो है, एक-एक चीज बनाये मां, एक-एक चीज बनाये मां बहुत महनत लगते, तो सरकारी संपतीला नुकसान पहुचाना गलत बात है, बहुत महनत से हो थे भई, सरकारी संपतीला नुकसान पहुचाना बहुत गलत बात है, हम कतको कही नमजमाना है, मानही का कर ला सबके सोशल मीडिया इंस्टाग्राम का का खरे हाथ उठाओ तो मैडम जी कुछ नहीं का है तुम उठा दो बस अपन इंस्टाग्राम में बात लगा है ना संजाई यादोजी के आज परतिमा के अनावरणला संजाई आदो जी के फोटो आपके इंस्टाग्राम मत दिखा है आज याद रखू में बात लाए और ये बात की अफील हुआ है संगमा कि एक बात की अफील हुआ है संगमा कि एक वेक्तिजन लोग तंत्र के रक्षा पर अपन जीवन समर्पित कर देश अब एक वेक्तिजन लोग तंत्र के मंदिर मा सरकारी संपत्तिला नुक्सान पहुचा थे सारजनिक संपत्तिला नुक्सान पहुचा थे आंदोलन धर्ना परदर्शान एक अलग बात है और करे जा सकत है परन्तु सरकारी संपत्ति ले नुक्सान पहुंचाएगे कामला बिल्गुल नहीं करना चाहिए बड़ा मुश्किल से चीजन बनते तुम्हार बड़े होत होतले सब पहिमन तबाची और हमर कतका दिन माज गए अब जीना तो तुम्हील है भई दुनिया मा है तनवन ही बात मुरहार्दिक शुब कामना है